Hello friends, welcome back to my channel technical show time. तो friends, aaj main phir se haazir hoon aap logo ke sawaon ke jawab lekar। Sunday के इस video में मैं आप लोगों के कुछ इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस के आंसर देता हूं। तो चलिए आज के क्वेश्चन आंसर शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन लेते हैं हीरो हीरो एलोम जी का। ये लिखते हैं कि hello, I am from Bangladesh, I am using Walton inverter refrigerator, am I use stabilizer for my refrigerator? Company told me that no need to use stabilizer and if I will use stabilizer then warranty will be void, what can I do now? Hero hero Alam ji, देखिए inverter AC हो या फिर inverter refrigerator हो, उस पर आपको stabiliser लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आप अपने रेफ्रिजरेटर का मैनुअल देखेंगे, उसका बॉक्स देखेंगे तो उस पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा कि stabiliser free operation. आप चाहें तो stabiliser use कर सकते हैं, उसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। और ये पता नहीं आपके ये कंपनी वाले क्यों कह रहे हैं कि वारंटी वॉइड हो जाएगी। मेरे यहाँ पर पॉइंट एट टन का एक वर्लपूल का inverter एसी लगा हुआ है, एक वन पॉइंट फाइव टन का भी inverter एसी लगा हुआ है। दोनों पे ही मैं stabiliser use नहीं कर रहा हूँ। हालांकि यहाँ पर कभी कभी लाइट में फ्लक्चुएशन होता है, वोल्टेज फ्लक्चुएशन होता है, फिर भी मैं यहाँ पर stabiliser यूज़ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इनके बॉक्स पे, इनके मैनुअल पे मेंशन किया गया है कि ये stabiliser free इनका ऑपरेशन है। हालांकि जो पर्सन इंस्टॉल करने के लिए आए थे वो मुझसे बोल रहे थे कि मैं इस पर stabiliser लगा लूँ, stabiliser उनसे परचेज़ कर लूँ, लेकिन मैंने उनसे साफ मना कर दिया कि जब कंपनी लिख के दे रही है हमें कि इस पर हमें stabiliser use नहीं करना है, stabiliser free operation है, तो फिर हम इस पर stabiliser क्यों लगाएंगे। तो आप चाहें तो अपने रेफ्रिजरेटर के साथ में stabiliser लगा सकते हैं, हालांकि ऐसी ज़रूरत लगाने की उसके साथ में नहीं है। अगला क्वेश्चन लेते हैं लोगेश आर जी का। ये लिखते हैं कि UP seven seven five zero और Samsung au8000, which one is best picture and sound clarity? Lokesh R G, L G U P seven seven five zero model अभी तक हमने देखा नहीं है मार्केट में, वो अभी तक किसी शॉप पे देखने को नहीं मिला है। जस्ट अभी एल जी ने वो अनाउंस किए हैं, तो कुछ टाइम उनको आने में लगेगा। दस बारह पंद्रह दिन में ये टीवी मार्केट में मिलना शुरू हो जाएंगे, तो एक बार चेक करने के बाद ही बताया जा सकता है कि इनकी साउंड क्लैरिटी कैसी है, इनकी पिक्चर क्वालिटी कैसी है, क्योंकि इस बार ऐसा लग रहा है कि शायद इन टीवी में वीए पैनल लगाया गया है। हालांकि अभी मैं उसके बारे में श्योर नहीं हूँ, लेकिन मुझे काफ़ी चांसेस यहाँ पे लग रहे हैं वीए पैनल होने के, क्योंकि पैनल की जो है वो काफ़ी शॉर्टेज इस टाइम चल रही है, तो हो सकता है कि एलजी ने यहाँ पर वीए पैनल भी इन टीवी में यूज़ किया हो। तो कुछ दिन आप दस बारह दिन और वेट कर लीजिए, एक बार टीवी मार्केट में आने दीजिए, चेक करने दीजिए, तभी इसके बारे में सही से बताया जा सकता है कि कि एलजी का UP seven seven five zero model कैसा है। अगला क्वेश्चन लेते हैं हैप्पी कुमार जी का। ये लिखते हैं कि sir please reply, is it worth to buy LG U M seven two nine zero P T D fifty five inch model because this model is very old.
हैप्पी कुमार जी, डेफिनेटली ये मॉडल तो ओल्ड है, लेकिन इसका स्टॉक आपको ज़्यादा ओल्ड नहीं मिलेगा क्योंकि ये मॉडल डिसकंटिन्यू नहीं हुआ है। एलजी कंटिन्यू इसका प्रोडक्शन कर रहा है और एलजी हमेशा ही अपने जो कुछ बजट टीवी हैं जो जिनके प्राइस बेसिकली तो थोड़े से कम रहते हैं तो उनका स्टॉक वो हमेशा लाता रहता है, उनको आउट ऑफ स्टॉक कभी नहीं करता है, प्रोडक्शन बंद नहीं करता है। जैसे L G U K six three six zero एक मॉडल था और ये U M seven two nine zero model है, तो थोड़े से इनके प्राइस कम रहते हैं और ये सेल भी काफ़ी ज़्यादा होते रहते हैं, तो एल जी इनका प्रोडक्शन करता रहता है, इनको बंद नहीं करता है। तो मॉडल तो ये ओल्ड है लेकिन स्टॉक आपको ज़्यादा ओल्ड इसका नहीं मिलेगा, तो डेफिनेटली आप चाहें तो ये टीवी ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं एम एन एम व्लॉग्स का। ये लिखते हैं कि Sony Bravia latest OLED TV में भी स्क्रीन बर्निंग होगी। एम एन एम व्लॉग्स जी देखिए, ओलेड टीवी में एक टाइम के बाद स्क्रीन बर्निंग का इशू आता ही है अगर उसको केयरफुली यूज़ ना किया जाए तो। हालांकि ब्रांड काफ़ी कोशिश कर रहे हैं, काफ़ी इंप्रूवमेंट कर रहे हैं और इम्प्रूवमेंट आया भी है। अगर पिछले कुछ साल से हम कंपेयर करें तो आपकी टीवी में बर्निंग का इशू कम ही देखा जाता है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा केयरफुली यूज़ करें आप ओलेड टीवी को तो उसमें बर्निंग का इशू नहीं आएगा। एक ही चैनल को आप लगातार कंटिन्यू ना देखें, डेली आप एक ही चैनल को ना देखें, थोड़े बदल बदल का चैनल आप देखते रहें तो अब ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। और कंटिन्यू काफ़ी देर तक टीवी को ना ऑन रखें, जो भी बर्निंग इशू आने के चांसेस हैं वो थोड़े से कम होंगे। अगला क्वेश्चन पूछा है सुधाकर कुलकर्णी जी ने। ये लिखते हैं कि आसिफ सर आपका प्रोजेक्टर सेटअप कितना खर्चा लगा, सर आपने ग्रे स्क्रीन फिट किया, सर आपका फर्स्ट वाइट स्क्रीन का क्या करना है। सुधाकर कुलकर्णी जी, मेरा जो सेटअप मैंने लगाया है प्रोजेक्टर का तो मेरा खर्चा जो है वो थोड़ा सा कम यहाँ पे हुआ है। बाकी अगर कोई और पर्सन इन सभी चीज़ों को लगाएगा जो मैंने लगाई हैं तो उसे ये काफ़ी कॉस्टली पड़ने वाला है, क्योंकि यहाँ पर जो प्रोजेक्टर है वो करीब एटीन थाउजेंड रुपीज़ का प्रोजेक्टर मिलता है ऑन ए की सिक्स। यहाँ पर ग्रे स्क्रीन की बात करें तो 120 इंच की अगर grey screen motorise grey screen आप लगाते हैं तो ये करीब बाईस से पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास में मिलती है। और इस पर करीब थर्टी सेवन हंड्रेड रुपीज़ का मैंने एक मी बॉक्स फोर के भी लगाया है, तो अराउंड ये forty six thousand forty seven thousand rupees के आसपास में हो जाता है। लेकिन मुझे ये थोड़ा सा कम प्राइस में मिल गया क्योंकि मैंने डायरेक्ट जहाँ पर होलसेल में ये चीज़ें मिलती हैं मैंने वहीं से जाके परचेज़ कर लिया था, तो मुझे थोड़ा सा डिस्काउंट यहाँ पे मिल गया। तो अगर मैं बात करूँ तो अराउंड thirty three thirty four thousand के आसपास में ये पूरा सेटअप लग गया। अगर मैं उस वाइट स्क्रीन के प्राइस को अलग कर दूँ, यहाँ पर सिर्फ ग्रे स्क्रीन प्रोजेक्टर और मी बॉक्स फोर के का प्राइस आपको बता रहा हूँ। जो वाइट स्क्रीन है वो मैंने एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ में परचेज़ की थी, तो अभी वो उतार कर मैंने रख दी है, उसको पैक करके रख दिया है और उसे मैंने ओ एल एक्स पे लिस्ट कर दिया है। किसी पर्सन को अगर चाहिए होगी तो वो उसे ले सकते हैं। अगर मार्केट में ऑनलाइन परचेज करेंगे उस स्क्रीन को या कस्टमाइज कराएंगे तो करीब बारह से तेरह हज़ार रुपये के आसपास में वो मिलेगी, लेकिन मुझे थोड़ा सा डिस्काउंट में वो भी मिल गई थी, थोड़ा सा कम प्राइस में मिल गई थी, तो आठ हज़ार पाँच सौ रुपये की मिली थी। वो भी एक्चुअली 124 इंच की है, मैंने 120 इंच मेंशन किया है जब उसका वीडियो बनाया है, लेकिन वो 124 इंच की स्क्रीन है। जो उसका वाइट एरिया है वो एग्जैक्ट 108 इंच का है, यानी कि 9 फीट का है, और जो उसकी हाइट है एग्जैक्ट 60 इंच की है वाइट एरिया की, तो एग्जैक्ट वो डायगनली 124 इंच बनता है। तो OLX पे मैंने सेल करने के लिए उसे लिस्ट कर दिया है, तो किसी को अगर चाहिए होगा तो वो कांटेक्ट मुझसे करेंगे वहाँ पर, तो वो तो मैं सेल कर दूंगा क्योंकि उसकी ज़रूरत मुझे फ़िलहाल नहीं है। मैंने ये ग्रे स्क्रीन यहाँ पर लगा ली है। तो मेरा करीब यहाँ पर thirty three thirty four thousand rupees के आसपास में खर्चा हुआ है टोटल सेटअप लगाने में। अगला कमेंट यहाँ पे किया है सुहाने पल जी ने, ये लिखते हैं कि बहुत महंगी है सर, प्रोजेक्टर और स्क्रीन का मिला के पैंतालीस हज़ार हो रहे हैं, इससे बेटर 50 इंच की एलईडी टीवी अच्छी रहेगी, आपका क्या कहना है? सुहाने पल जी देखिए, टीवी की तो बात ही अलग होती है, प्रोजेक्टर से अगर कंपेयर करें तो टीवी ही बेटर होता है। एक घर में नॉर्मली अगर मैं यूज़ करना है तो प्रोजेक्टर से बेटर टीवी ही रहता है। लेकिन यहाँ पर आप देखिए कि कहाँ 50 इंच की स्क्रीन और कहाँ 124 इंच की स्क्रीन, हालांकि टीवी जैसी पिक्चर क्वालिटी उसमें नहीं मिल रही है, फिर भी आ, मुझे थोड़ी सी बेटर लग रही है मूवीज़ वगैरह देखने में। प्राइम वीडियो पे, नेटफ्लिक्स पे काफ़ी मज़ा उसमें आ रहा है। डेली ही मैं एक मूवी देख रहा हूँ, काफ़ी मज़ा आ रहा है उसमें मूवी देखने में 124 इंच की स्क्रीन पे। तो I think मेरे ख्याल से वो बेटर है। प्रोजेक्टर अगर थोड़ा सा और बेटर होता, थोड़ी सी और ज़्यादा ब्राइटनेस वाला प्रोजेक्टर होता तो I think वो और ज़्यादा परफॉर्म करता इस ग्रे स्क्रीन पे। तो आगे चलकर मैं एक अच्छा सा प्रोजेक्टर परचेज़ करूँगा एप्सॉन या फिर बैंक्यू का, जो कि काफ़ी कॉस्टली आते हैं, फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड के आसपास में आते हैं, लेकिन उनकी पिक्चर क्वालिटी काफ़ी बढ़िया होती है। वो मैंने डेमो देखे थे, कुछ स्क्रीन की फैक्ट्री में विजिट करने गया था, वहाँ पर उन लोगों ने डेमो में एप्सन का लगाया हुआ था, बैंक्यू का लगाया लगाया हुआ था, तो काफ़ी बढ़िया वो पिक्चर क्वालिटी यहाँ पे दिखा रहे थे। मेरा कहना यहाँ पर यह है कि अगर आप मूवीज़ के शौकीन हैं, मूवीज़ देखते हैं प्राइम वीडियो, नेटफ्लिक्स, हॉटस्टार वगैरह पे, तो प्रोजेक्टर परचेज़ करना चाहिए, काफ़ी मज़ा आता है उस पर बड़ी स्क्रीन पे मूवी देखने में। अब सिनेमा हॉल, थिएटर वगैरह तो बंद ही हो चुके हैं, वहाँ पर तो आना जाना होता नहीं है, तो घर पे ही थिएटर लाइक एक्सपीरियंस लिया जा सकता है। तो मेरे ख्याल से प्रोजेक्टर लगा लेना चाहिए, लेकिन अगर अच्छी क्वालिटी का हो तो और ज़्यादा बेटर होगा। लेकिन अगर बजट कम है तो ये लगा लगा सकते हैं। मेरा ये बजट थोड़ा कम था तो इसलिए मैंने फ़िलहाल इसी से काम चलाया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है नरेश सोयल जी ने, ये लिखते हैं कि hi, please suggest 4K TV 55 inch LG new launch, which one is better, UP seven seven zero zero और seven five zero zero, but only available 50 inch, क्या 55 इंच आएगा और U N seven three zero zero still good. Naresh Soyal ji, L G के 2021 के ये टीवी मॉडल अभी जस्ट अनाउंस हुए हैं, तो एक बार थोड़ा इनको मार्केट में आने दें, इनको एक बार चेक करने दें कैसी परफॉर्मेंस ये दे रहे हैं। 2020 से अगर कंपेयर करें तो कुछ फीचर्स इसमें आपको एक्स्ट्रा ज़रूर मिलने वाले हैं, लेकिन एक बार मार्केट में ये आ जाएंगे तो इनको चेक किया जा सकता है कि कैसी परफॉर्मेंस ये दे रहे हैं, तो थोड़ा सा आप इसके लिए वेट कर लें। और डेफिनेटली 55 इंच का मॉडल तो आएगा ही, वो शायद अभी रेडी नहीं हुआ है, 43 इंच और 50 इंच का ही रेडी हुआ होगा, तो एलजी ने यहाँ पर उसे अनाउंस कर दिया है। तो आ, वेट करें, एक दो महीने में शायद 55 इंच का मॉडल भी आ जाएगा। और U N seven three zero zero model वैसे काफ़ी बढ़िया मॉडल है, आप चाहें तो ये भी ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा है अकुला तेजा जी ने, ये लिखते हैं कि hi, I have on A K six basic projector, I want to buy Android TV box for my projector, which one is best, Mi Android box और Motorola media stick, please suggest me. Akola Teja ji, Mi box four K ही बेटर है, वही आप परचेस करें, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। पंद्रह बीस दिन से मैं भी उसे यूज़ कर रहा हूँ और मैंने अपने प्रोजेक्टर पे मी बॉक्स फोर के ही लगाया है, तो आप वही परचेस करें। उसकी शॉर्टेज इस टाइम मार्केट में चल रही है, तो उसका आप वेट करें, जैसे ही वो आपको मिल जाए तो उसे ही आप परचेस कर लें। अगला क्वेश्चन पूछा है शम्मी प्रजापति जी ने, ये लिखते हैं कि sir L G five model launch किया है, कौन सा बेस्ट होगा, 55 इंच क्यों नहीं आया सर? शम्मी प्रजापति जी, एलजी ने जो पांच टीवी मॉडल लॉन्च किए हैं तो फिलहाल अपनी वेबसाइट पे ही उन्हें लिस्ट किया है, तो कह पाना अभी मुश्किल है कि इनमें कौन सा बेस्ट होगा, क्योंकि इन सभी टीवी की जो स्पेसिफिकेशंस है वो एग्जैक्ट सेम ही लग रही हैं अगर वेबसाइट पे चेक करते हैं तो। एक बार ये टीवी मार्केट में आ जाएंगे, इनको जाके चेक कर लेंगे, तभी पता लग पाएगा कि इनमें कौन सा बेस्ट है। 55 इंच मॉडल भी इसका जल्दी ही आ जाएगा, ऐसा नहीं है कि LG 55 इंच लेकर नहीं आएगा। मेन मॉडल है, सबसे ज़्यादा सेल होने वाला मॉडल है, 55 इंच तो जल्दी लॉन्च होगा। क्यों नहीं आया है, मुझे लगता है कि जो पैनल की शॉर्टेज चल रही है शायद उसकी वजह से ऐसा हो सकता है। बाकी इसके पीछे क्या रीज़न है तो उसके बारे में तो आ, मुझे कोई आइडिया फ़िलहाल नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के क्वेश्चन आंसर का सिलसिला यहाँ पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर आपने पहली बार हमारे चैनल पे विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं फ्रेंड किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।